नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं अक्षय आनंद। कन्हैया कुमार पर जो charge sheet फाइल हुई वो Media की सुर्खियों में है, मगर चौंकाने वाली बात ये कि कन्हैया कुमार को अभी तक उसकी कॉपी नहीं पहुंची, ना ही उनके वकील को मिली है। यह कन्हैया कुमार खुद कह रहे हैं, बेगूसराय में हैं। हमारे संवाददाता सुधांशु पाठक ने उनसे बात की और जवाब आप सुन लीजिए।
Delhi police तो शुरू से ही इस मामले में राजनीतिक दबाव में काम कर रही है, ये तो हम लोग देखे हैं। क्योंकि अगर पुलिस को कोई इस मामले में कंप्लेन दर्ज करना होता तो पुलिस जो है वो दो दिन बाद कंप्लेन दर्ज नहीं करती। जो घटना बताई जा रही है वो नौ फरवरी की है। इसमें पुलिस द्वारा जो एफआईआर सो सुओ मोटो के आधार पे दर्ज किया गया है वो ग्यारह तारीख को दर्ज किया गया है। हमारी गिरफ्तारी जो है वो बारह तारीख को हुई है, जबकि नौ फरवरी की जो घटना बताई जा रही है, तथाकथित घटना, उस घटना के वक्त Delhi police खुद वहां पे मौजूद थी। तो शुरू से ही ये मालूम है कि पुलिस के ऊपर एक राजनीतिक दबाव बनाया गया है। जब गृह मंत्री का एक फर्जी बयान आया कि इन लड़कों का हाफिज सईद से संबंध है, जो कि फर्जी ट्वीट पे, पे आधारित था, एक फेक ट्वीट अकाउंट पे यह आधारित था, उसके बाद ही जो है Delhi police के कमिश्नर बस्सी साहब का बयान आया कि पुख्ता सबूत है, इन लोगों पे कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन जब ये कानूनी प्रक्रिया में गए तो इनको मुंह की खानी पड़ी और इमीडिएटली जो है इनका बयान आया कि हम किसी भी तरीके से कन्हैया कुमार के जमानत का विरोध नहीं करेंगे। तब से ही ये मामला बिल्कुल स्पष्ट हो गया था कि पुलिस एक राजनीतिक दबाव में काम कर रही है। यही हमारा सवाल भी है कि पुलिस को किसी भी राजनीतिक दबाव में काम नहीं करना चाहिए। लेकिन जब से ये सरकार आई है, ये न सिर्फ लोकतंत्र को कमजोर कर रही है, बल्कि देश की जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उन संवैधानिक संस्थाओं को भी कमजोर करने का काम किया है। इसके कुछ ताजा उदाहरण हैं, जिस तरीके से आलोक वर्मा को इस्तीफा दिला करके जिस तरीके से उनको पद से हटाया गया है, जिस तरीके से आरबीआई के गवर्नर इस्तीफा दे करके गए हैं इस सवाल पर कि सरकार जबरदस्ती उनसे पैसा मांग रही है, तो इन सारी मुद्दों से यह स्पष्ट हो गया है कि यह सरकार सीधे तौर पे लोकतंत्र विरोधी है और संवैधानिक संस्थाओं को कमजोर करके इस देश के लोकतंत्र को कमजोर करना चाहती है।
तो कोर्ट में सुनवाई होनी है, लेकिन उससे पहले अभियुक्त तक कॉपी नहीं पहुंचती। कन्हैया कुमार के साथ अनिर्बान भट्टाचार्य और उमर खालिद भी इस मामले में आरोपी बनाए गए हैं। सुनवाई होनी है। कन्हैया कुमार पहले भी charge sheet की मांग कर रहे थे, उसके बाद यह फाइल हुआ और स्पीडी ट्रायल की मांग अब उन्होंने की है ताकि चुनाव से पहले इसके जो नतीजा है इस केस का वो आ जाए, ताकि फायदा या नुकसान वाली बात ना हो। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि केंद्र सरकार पुलिस पर दबाव बना रही थी इस charge sheet को फाइल करने के लिए।
निराधार चार्जशीट को इसीलिए फाइल किया गया और कोर्ट में यह साफ हो जाएगा कि उस दिन नारे लगे कि नहीं लगे और कन्हैया कुमार पर वो आरोप हैं या नहीं। आप बने रहिए Live Cities के साथ, क्योंकि बिहार से जुड़े तमाम अपडेट्स हम सबसे पहले आप तक पहुंचा रहे हैं। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो जरूर कर लें, बेल आइकन भी दबा दें। आप बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।